अच्छा, आपने कभी इस एंगल से देखा होगा या नहीं देखा होगा, हर सपोर्टर का कह दीजिए या फिर आ, जुड़े हुए लोगों का कह दीजिए या फिर राइट विंग लेफ्ट विंग जितने भी ग्रुप्स हैं, उन सबके पास अपने कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनसे वो अपने Agenda को, अपने थॉट प्रोसेस को स्प्रेड करवाते हैं। ठीक उसी तरीके से kunal kamra ने भी एक हरकत की। चुनाव आने वाले हैं, माहौल फिर से वैसा ही बन रहा है जैसे कि प्रो मोदी या फिर प्रो बीजेपी या फिर इतने सारे काम हो गए कि जनता एक बार भी ये नहीं सोचेगी कि हम मोदी के अलावा कहाँ जाएं। ठीक, इसमें hindu मुस्लिम वाली बात ही नहीं, काम काम उसने hindu मुस्लिम के बेसिस पे नहीं किया। तो kunal kamra का ट्वीट आता है, क्योंकि लोग लग जाते हैं ना Agenda बनाने में, और ये लोग हमेशा लगे होते हैं, लेकिन जब माहौल आता है, जब वो, वो मौका आता है, तो ये लोग वो वर्ड्स यूज़ करते हैं, कीवर्ड्स। kunal kamra ने कल के ट्वीट में, 17 जुलाई 2020 के ट्वीट में कहा है, गर्व से बोलो मैं hindu हूँ पर बीजेपी का समर्थक नहीं हूँ। ठीक, देखनी तो कल का ट्वीट है, 2020 का ट्वीट है, 2018 का ट्वीट दिखाता हूँ। इन्होंने पहले क्या कहा हुआ था, before 2014 I have never thought of myself as a Hindu, and after 2014 every time I thought of being a Hindu it was out of shame. Thank you Modi ji. मतलब एक चीज़ समझ रहे हैं, पहले इसने ये माहौल क्रिएट करने की कोशिश की कि मैंने अपने आप को एज अ hindu सोचा भी नहीं था, मतलब मैंने कभी खुल के कि मैं hindu हूँ, जब सोचा 2014 के बाद तो शेम के तौर पर सोचा, और इसके लिए मोदी जी का धन्यवाद, टॉन्ट। तो मोदी जी ने ऐसा क्या कर दिया कि hindu होने में शर्म आए, और एक व्यक्ति के ऐसा, ऐसा कुछ कर देने से अगर शर्म आती है तो मैं ये समझ रहा हूँ कि दुनिया के सारे मुसलमानों को तो शर्म से डूब मरना चाहिए, क्योंकि इस्लाम के नाम पे तो इतने आतंकवादी घूम रहे हैं और वो लिटरली इनह्यूमन चीज़ें करते हैं, जान लोगों की जानें लेते हैं, इनोसेंट्स की जानें लेते हैं, जिहाद करते हैं, बम फोड़ते हैं, टेररिस्ट हैं वो। तो किसी मुसलमान ने कहा कि मुझे मुसलमान होने पर शर्म आती है, लेकिन मोदी जी जिन्होंने खुल के hindu होने पे गर्व किया, हिंदुओं को उनके hindu होने पे प्राउड फील करवाया कि आप एग्जिस्ट करते हैं एज अ hindu भी, सिर्फ आ, क्योंकि ये जो आज की फेक सेकुलरिज्म की जो डेफिनेशन है उस पर आदमी चलेगा ना, तो दुनिया के सारे देश ऐसे ही टूटते हैं, और वो दिन दूर नहीं कि अगर ये सेकुलरिज्म पे टिका रहा तो ये भी टूट जाएगा। जैसे दो बार टूटा ना, बांग्लादेश और पाकिस्तान बने ना, उसी तरीके से भविष्य में एक और टुकड़ा चला जाता है कश्मीर, तो वो बचाया। लेकिन तुम्हें नफरत होती है, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं। तो आप ये समझिए कि अब इसने क्या किया कि अब वो कार्ड नहीं चलेगा, अब यही चलेगा कि आपको hindu हैं तो आपको प्राउडली एक्सेप्ट करना पड़ेगा, और उसके बाद आप चलिए अपने गाइडलाइंस पे, अपने जितने कल्चर है, अपने जितने प्रिंसिपल्स हैं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप विरोध नहीं कर सकते आप हिंदुओं का, वो ये समझ गया। तो इसने वो लाइन थ्रो की कि आप hindu तो हैं आप, लेकिन ज़रूरी नहीं कि आप बीजेपी के समर्थक भी हों, बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। अगर लाइन सुनी जाए पढ़ी जाए तो बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। लेकिन फिर इनका ट्रोल भी हुआ, गर्व ने खुद कहा कि मैं खुद बीजेपी समर्थक हूँ, <laughs> लेकिन खैर ये ट्रोल हो सकता है, पर फिर भी kunal kamra अगर थूका हुआ चाटने की आदत है तो ज़रूर किसी ने कहीं थूक दिया होगा, इन्होंने चाट लिया होगा, और वो जो चाटने के बाद जो शब्द मुंह में आए होंगे इन्होंने यहाँ आके ट्विटर पे हक दिया। खैर kunal kamra के लिए भी मेरा एक मैसेज है कि देखो, आ, और उन कॉमेडियंस के लिए इन जनरल पूरे कॉमेडियंस के लिए जो आ, लोग कह रहे हैं ना कि क्यों कॉमेडियंस को टारगेट किया जा रहा है। वीरदास बहुत आ, आजकल टॉन्ट वाली वीडियोस बना रहा है और कह रहा है कि हम लोग हर बात के लिए, हर जोक के लिए सॉरी बोलेंगे, गलती होना हो सॉरी बोलेंगे वगैरह वगैरह, बहुत सरकास्टिक मूड मतलब था वो, एक लाइन भी फनी नहीं। उसकी इंस्टाग्राम की कुछ वीडियोस देखी मैंने जो वो आई जी टी वी बनाता है, एक एक हंसी का एक स्माइल भी नहीं आई, मतलब कि हल्का सा मुंह भी नहीं बना कि हाँ मतलब कुछ कर रहा है वो comedy लाए। लेकिन वो अपने आप को बहुत बड़ा comedian समझता है। लेकिन ये लोग अपने आप को तभी तक बहुत बड़ा comedian समझते हैं जब ये हिंदूज़ का, indian कल्चर का, India के हीरोज़ का, उन हीरोज़ का जो वाकई में हीरोज़ हैं, वो अकबर, बाबर, औरंगज़ेब की बात नहीं कर रहा हूँ, तो उनको इंसल्ट करते रहते हैं, उन पर जोक बनाते हैं। इनकी इतनी भी औकात नहीं है कि मुग़लों पे, आ, इस्लाम पे, मुसलमान पे कोई जोक बना दे, कुछ क्रैक कर दे, कुछ भी करे, क्योंकि इनको पता है इनकी पहले से ही फटी पड़ी है। ये जानते हैं कि जहाँ हम सेफ गेम खेल के बच सकते हैं, जहाँ हम आ, करने के बाद, अब्यूज़ करने के बाद सॉरी बोल के बच सकते हैं, विक्टिम कार्ड खेल के या रैशनैलिटी का हवाला दे के कि अरे सब तो लॉजिक ही ख़त्म हो गया, जो क्यों ऑफेंड हो रहे हो, इतना कह के बचना सिर्फ यहीं पॉसिबल है। जितने भी कॉमेडियंस हैं इनसे मेरा सीधा सच्चा रिप्लाई है और एक सवाल है, तुम या तो एडमिट कर लो कि तुम्हारी औकात नहीं है कि तुम इस्लाम पे, मुसलमान पे या hindu छोड़ के किसी के भी या India के छोड़ के किसी के भी उन लोगों पे बोल के चुपचाप बच के निकल जाओगे, सिर्फ सॉरी बोल के या फिर रैशनैलिटी का हवाला दे के कि जोक को जोक की तरह लो या वगैरह वगैरह।
No! God, please, no! No! No!
अगर इतना बोल के निकल जाओगे तो मैं लगता है कहीं और पॉसिबल है, एक बार करके दिखा दो, और कर सकते हो तो ठीक, नहीं कर सकते हो तो ये मान के दिखा दो वीडियो में, बस हम मान लेंगे कि सब ठीक है, हमें बुरा नहीं मानना चाहिए क्योंकि ये पूरा डाइवर्स नेचर है इसका, हर जगह बातें करता है, वाइड वैरायटी को कैप्चर करता है, कोई इसका सेलेक्टिव Agenda नहीं, तब तो ठीक है, और अगर नहीं तो सच में तुम्हें comedy करनी नहीं आती।